Hello YouTube family, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज का जो ब्लॉग है, आप लोगों ने जो पिछला ब्लॉग देखा था उसके जस्ट बाद का है। पिछला ब्लॉग बहुत बड़ा हो गया था, इसलिए मैंने सोचा कि अगर मैं ये भी ऐड कर देती ना तो फिर ना आप लोग नहीं देख पाते, बोर हो जाते। वैसे ही मेरा ब्लॉग बहुत ज़्यादा लेट हो हो गया है, तो इसलिए ना मैंने दो पार्ट कर दिया है एक दिन का ही। तो यहाँ पर मैं लग गई हूँ, मतलब आगा आधा जो साफ़ सफाई है वो तो हो गया है, अब ना बस पलंग की साफ़ सफाई करनी बाकी है और फ्रिज की करनी बाकी है। तो अभी मैं लगूँगी फ्रिज की सफाई तो मैं कल करूँगी, लेकिन अभी मैं पलंग की सफाई करूँगी। बाकी मैंने अलमारी और बाकी जितना सब कुछ था कर लिया है। ऊपर वाला जो रेक होता है ना, लंबा वाला, उसको हम लोग छज्जा बोलते हैं। तो उस पर हस्बैंड के बुके वगैरह सब कुछ, मतलब बुक्स, बहुत सारे बुक्स हैं और भी हैं, मतलब जो कि रिजेक्ट सामान है वो सारा कुछ रखा है। तो उतना ऊपर मुझे पहुंच पाना भी पॉसिबल नहीं है, तो जब तक वो आएंगे ना तब मैं उसकी सफाई करूँगी। अभी मेरी हालत भी ठीक नहीं है, सिर में बहुत ज़्यादा दर्द भी है और ऊपर की सफाई अकेले हो पाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया है। देखती हूँ हस्बैंड आते हैं तब करूँगी, या फिर जब हम लोग होली में आएंगे ना उस टाइम करेंगे, क्योंकि वो जो है साफ़ सुथरा ही है। तो बस यहाँ पे देखिए अभी मैंने जितना कुछ था सब हटा दिया है और अब मैं पलंग को खोल लेती हूँ। और इसमें भी ना मेरे बहुत सारे सामान हैं, जैसे कि जिसको मैं कम यूज़ करती थी ना वो सारे सामान इसमें रखे हुए हैं, पुराने कपड़े वगैरह। और जब मैं रहती थी ना आ, मतलब रूम रेंट लेकर के, तो वहाँ रहती थी, तो वहाँ पे मेरा सब कुछ अपना था, जैसे चूल्हा वगैरह था, बर्तन ये सब थे। तो कुछ बर्तन मैंने इसमें भी डाल रखा है और कुछ बर्तन हैं जैसे पीतल फूल वगैरह का, तो वो मम्मी के पास मैंने दे दिया है। तो मम्मी ने बड़ा वाला बॉक्स में, मतलब मेरी सासू माँ, तो उन्होंने उसमें रख दिया है। बाकी जो स्टील ये सब का है ना वो इसी में मैंने डाल दिया है। तो अभी मैं सब कुछ निकालूंगी एक एक करके और सारा जो है साफ़ सफाई करूँगी पलंग का भी, क्योंकि बंद ही सही लेकिन साल भर बंद रहने के बाद ना थोड़े बहुत धूल वगैरह चले ही जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो है ना ये पायदान मैं दो आधा अधूरा करके छोड़ के रखी हूँ। मैं जब रहती थी ना यहाँ पे तभी मैं बनाने के लिए मतलब शुरू की थी, तो आधा आधा दोनों हुआ है, एक तो आधा हो गया, एक ना आधा से भी आधा है और दोनों ऐसे ही अधूरे करके रखे हुए हैं। फ़िलहाल अभी मैं इसको ऐसे ही रख दूँगी, क्यों ना निकालने का भी मन नहीं हो रहा, लग रहा है इतना मेहनत से मैंने इसे बुना है, थोड़ा और बुन दूँगी तो फिर ना ये काम का आ जाएगा। वैसे हो नहीं पाएगा क्योंकि इतना टाइम कहाँ है, आती हूँ तो बस यहाँ वहाँ भाग दौड़ करने में ही समय निकल जाता है, लेकिन फिर भी मैंने ना अभी रख दिया है। और ये जो मैंने ना कपड़े ऑर्गेनाइज़ करने वाला मंगाया था ना बा, बास्केट, तो इसमें मैंने देखिए तीन छः पीस का मैंने मंगाया था, तो चार जो है ना वो अच्छे से जितने कपड़े थे चार में हो गए हैं, दो अभी मेरे पास और भी बचा हुआ है। और एक दो मतलब जो थैला होता है ना उसी में मैंने कपड़े रखे हैं, जो बड़े वाले कपड़े हैं इसमें नहीं आ रहे थे।
तो फाइनली जा कर के अभी जो है रूम की साफ़ सफाई हो गई फ्रेंड्स, और गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही है। सर ना मेरा एकदम फटा जा रहा है, मतलब आ, सिर दर्द से। जब से मैं करने लगी हूँ ना काम तब से एकदम सिर मेरा दर्द होने लगा है। मेरा होता भी है, जब भी मैं साफ़ सफाई वाला काम करती हूँ ना, झाड़ पोछ, तो सिर में दर्द हो ही जाता है। बाहर में बारिश भी हो रही है थोड़ी थोड़ी सी, और साफ़ कर लिया है पूरा रूम, बाकी ना अंधेरा अंधेरा पीछे में दिख रहा है। तो मतलब चीज़ें मैंने सही से सब नहीं रखी है इधर उधर, जो भी बाहर की चीज़ें हैं वो, बाकी जो पलंग का था वो सब कुछ मैंने सेट करके पलंग बंद कर दिया है, और अलमारी का भी हो गया। बस ना फ्रिज बच गया है, तो कल मैं अच्छे से फ्रिज की डीप क्लीनिंग करूँगी, आज नहीं हो पाएगा। आ, कर लेती लेकिन फिर भी ना बहुत ज़्यादा सिर में दर्द है। तो अभी मैं जा रही हूँ अब नहाने। कुहू को भी मैंने नहीं नहलाया क्योंकि वो भी पूरा ना गंदा हो गई है, तो उसका बस मैं पैर हाथ धो दूँगी। और बाहर में हल्की हल्की सी बारिश हो रही है, फिर भी ना गर्मी बहुत लग रही है। तो चलिए आती हूँ नहा करके, फिर मिलती हूँ आप सभी से। लाइट नहीं थी ना, इस वजह से बीच का और भी वीडियो मैं शूट नहीं कर पाई। अभी लाइट आई हुई है, तो अब चलिए मैं नहा करके आ रही हूँ, फिर आप सभी से मिलती हूँ। कुहू का कारीगरी देखिए, कारीगरी कुहू का दिखाओ दिखा। तुम ये नेल पेंट यही करने के लिए लाई थी? मैंने ये ख़राब वाला नेल पेंट ना निकाल के फेंका था और इसने उठा के देखिए कैसे किया है। तुमको इतना अपना पैर रंगने का मन करता है? हम्म चेहरा देखी हो कितना गंदा लग रहा है? हम्म तुम अपना चेहरा देखी हो कितना गंदा लग रहा है चेहरा तुम्हारा? कौन बोला था तुमको नेल पेंट करने के लिए?
अरे मम्मी, दादी, मम्मी वो बोला पापा।
पापा बोले थे?
हाँ।
कब बोल दिए पापा तुमको?
आज।
आज?
हाँ।
चलो चलो तुमको भी पैर हाथ धो के और साफ कर दे।
कितना सुंदर है।
सुंदर लग रहा है?
हाँ।
अच्छा अच्छा सुंदर लग रहा है ना। देखो ना अभी पापा को दिखाएंगे और फिर तुम्हारा पिटाई होगा, ठीक है? चलो चलो उठो, चलो
देखो पापा, हाँ।
पापा को दिखा दें। ठीक, अच्छा। तो अब मैं आ चुकी हूँ नहा करके, और ये सब करने में ना मुझे शाम हो गया था। और सच बताऊँ ना, अगर साफ़ सफाई आप करते हैं, थकावट है आपके बॉडी में, सिर दर्द है, और मतलब मान लीजिए कहीं आप सफ़र से भी आते हैं या फिर और भी किसी तरह से, अगर आप नहा लीजिए ना तो इतना फ्रेश लगता है, इतना मतलब जो भी आपके बॉडी में पेन है, सिर में पेन है, सारा ख़त्म हो जाता है। और मैं ना यहाँ बाल धो करके नहाई और मुझे इतना अच्छा फील हो रहा था कि मैं क्या ही बताऊँ। लग रहा था कि वापस से मैं काम में लग जाऊँगी तो अभी ना पूरा काम निपटा दूँगी। इस तरह से मतलब पूरा जो बॉडी है ना मेरा एकदम फ्री हो गया था। तो यहाँ पे गद्दे जो थे मैंने बाहर रखे थे, तो बारिश होने लगी थी तो मैं ना उठा करके फिर हॉल में रख दी थी। अभी लेकर के आ गई हूँ। सबसे पहले ना मैं बिस्तर ही लगाऊंगी क्योंकि कुहू भी सोई नहीं है दिन भर, तो कभी भी उसको ना नींद आए लग, आने लगेगा तो फिर ना बिस्तर लगाने में टाइम लग जाएगा। इसीलिए सबसे पहले ना मैंने बिस्तर लगा दिया है। थोड़ी देर के लिए मैं भी रेस्ट कर लूँगी क्योंकि फिर शाम का खाना वगैरह भी बनाना है। कपड़े धोए थे मैंने तो वो कपड़े भी उठा, मैं उठा करके लेके आ गई हूँ तो वो सारे कपड़े जो है मोड़ के रख दे रही हूँ। और जिन, इधर जो रेक वगैरह दिख रहा है ना अलमारी, वो सब ऐसे ही मैंने सामान बस पोंछ के रख दिया है, कुछ भी मैंने अच्छे से नहीं रखा। ज़्यादा सामान है नहीं, बस थोड़े बहुत ही हैं तो उन सबको ना धीरे धीरे करके मैं अभी अच्छे से रखूँगी। बस ये लास्ट दिन बचा हुआ है और फिर ना दीपावली है अगले मतलब आज ये जो ब्लॉग है वो है मंगलवार का और दीपावली गुरुवार को है तो बस ना एक दिन बचा है। वैसे तो अभी देखिए पूजा पाठ भी कितना ना शुरू हो जाता है धनतेरस का, फिर दीपावली का, छोटी दीपावली इस तरह से करके। तो ये जो ब्लॉग है वो धनतेरस शायद मंगलवार को ही हुआ था, हमारे यहाँ नहीं होता, बस ना कुछ ले लेते हैं उस दिन हम लोग, जैसे कि झाड़ू या फिर कोई बर्तन वगैरह, मतलब कुछ भी ख़रीदारी होती है गांव में इसी तरह से दिवाली मनता है। ऐसा नहीं है कि ये लिया वो लिया। और अभी यहाँ मैं हूँ अपने ससुराल में तो यहाँ सिर्फ मम्मी पापा ही हैं और कोई है नहीं कि मतलब कुछ भी खरीदेंगे या घर को बहुत अच्छे से सजाएंगे। सभी लोग अपने अपने जगह पे हैं, अपने अपने कामों में हैं, अपने अपने रेंट मतलब रेंट पे जहाँ रूम लेके रहते हैं वहाँ तो सारे लोग वहीं पे करेंगे, यहाँ तो कुछ होगा नहीं। और मैं भी अकेली हूँ, तबीयत मेरी भी ठीक नहीं है और मैं कहाँ ही जाऊँगी कोई चीज़ लेने। तो जैसा है सिंपल सादा हमारा दीपावली जो है मनने वाला है। तबीयत भी ठीक नहीं लग रही है ना, तो मुझे तो लग ही नहीं रहा कि मैं दीपावली तक ठीक रह भी पाऊँगी, क्योंकि अभी साफ़ सफाई में लगी हूँ ना तो काम हो जा रहा है, लेकिन जैसे ही साफ़ सफाई ख़त्म होगी थकावट जो फील होगा ना तो मुझे पक्का है कि मैं बीमार पड़ूंगी, मुझे ऐसा लग रहा है। तो देखते हैं क्या होता है। फ़िलहाल साफ़ सफाई है तो वो सब तो करनी ही है, जब तक कि दीपावली का सारा साफ़ सफाई नहीं हो जाता तब तक तो करना ही है, चाहे चाहे तबीयत जैसा भी हो। तो ये जो ब्लॉग है वो अगले दिन का है। उस दिन मैंने फिर रात में खाना वगैरह बनाया और खा के सोई। वैसे ना मुझे रात में बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा था, रात में पता नहीं क्यों मुझे इतना ज़्यादा डर लग रहा था ना और इतनी ज़्यादा बेचैनी हो रही थी मुझे, पता नहीं ये क्या हो रहा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। लेकिन इसी तरह से ना अभी रात रात में मैं सो नहीं पा रही हूँ। रात में मैं मम्मी को मतलब मम्मी जी को साथ में लेके सोती हूँ अपने रूम में। तो यहाँ पे देखिए सुबह का टाइम है और सुबह खाना वाना सब जो सुबह का था एक बार ही मैंने बनाया था, नाश्ता खाना सब कुछ। उसके बाद फिर मैं लग गई थी यहाँ पे फ्रिज की सफाई करनी थी। और ये जो सफाई होती है ना फ्रिज वाली, जो मतलब बहुत टाइम बाद वाली, तो वो बहुत ज़्यादा मतलब ये होता है, सिर दर्द होता है एक समझिए तो। और मेरा फ्रिज एक साल से बंद है तो जाहिर सी बात है कि सफाई करने में टाइम ज़्यादा तो लगना ही है। तो सबसे पहले मैंने जितना भी फ्रिज का ये बॉक्स वगैरह होता है ना सब निकाल करके और धो दिया है डिश वॉश से, अच्छे से धो दिया है। उसके बाद ये डब्बे जो मैंने निकाले थे ना सारे, वो सारे डब्बे भी मैं धो दूँगी। पानी थोड़ा सा मैंने गर्म कर लिया है और इसमें मैंने डिटर्जेंट डाल दिया है। इससे ना सारे चिपचिपापन जितने होते हैं ना बहुत ही इजीली निकल जाते हैं और ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती। नहीं तो फिर अगर डब्बों को रगड़ो ना तो फिर उसमें ना एक अजब सा मतलब ये हो जाता है, दाग बन जाता है।
तो यहाँ पे बहुत ही आसानी से छूट जाता है इस तरह से गर्म पानी और डिटर्जेंट डाल के रग, मतलब साफ़ करने से। सारे डब्बे वगैरह धो करके मैंने डाल दिया है धूप में सूखने के लिए और अब मैं आ गई हूँ फ्रिज की डीप क्लीनिंग करने के लिए। तो मैं आज आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैं अपने फ्रिज की डीप क्लीनिंग कैसे करती हूँ। ये फ्रिज छः साल पुराना है और अभी तो मैं एक ही साल मतलब फ्रिज यूज नहीं की हूँ। बाकी जब से शादी हुआ था मेरा, मैंने डेली यूज़ किया है अपने फ्रिज को और सभी चीज़ें रखती थी, फिर भी ना बहुत ज़्यादा गंदा नहीं मिलेगा। ये एक साल बंद रहने की वजह से थोड़े से दाग दाग हो गए हैं, तो अभी मैं इन सबको हटा करके और एकदम अच्छे से चमका देने वाली हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने जो खाने वाला सोडा होता है ना, वो वाला सोडा ले लिया है। और मुझे जहाँ जहाँ पे लग रहा है ना कि ज़्यादा मतलब दाग है, ज़्यादा काला दिख रहा है, वहाँ वहाँ पे मैं देखिए सोडा गिरा करके ऐसे और इसको दस मिनट के लिए फ्रिज बंद करके और छोड़ दूँगी। और मुझे याद ही नहीं था कि मुझे नींबू की भी ज़रूरत है, तो मैंने नींबू मंगाना ही भूल गई थी। मैं आ रही थी जब अपने मायके से ना, तब से ही मैंने वहीं से ये मीठा वाला सोडा लेकर के मतलब मैं आई थी कि पता नहीं यहाँ पे मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया है और उसको मैंने ना दस मिनट के लिए बंद करके छोड़ दिया था। उसके बाद आधा नींबू मिला मुझे, मम्मी के पास था आधा नींबू, तो उसी को लेकर के मैं आ गई हूँ। और सबसे पहले मैंने जहाँ पे मीठा सोडा डाला है ना, वहाँ पे नींबू से ही मतलब मैं रगड़ते जाऊँगी। इतना आसानी से दाग निकल जाता है ना कि मैं क्या ही बताऊँ, बहुत ही इजी तरीके से सारे दाग निकल जाएंगे, बस हल्का सा आपको रगड़ना है। तो बस इसी तरह से मतलब आधा ही नींबू है तो पूरा फ्रिज तो हो नहीं पाएगा, फिर भी मुझे लग रहा है कि जहाँ पे ज़्यादा दाग है ना वहाँ पे मैं पहले रगड़ लूँगी, उसके बाद फिर बाकी जगह पे मैं रगड़ूँगी इसको। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने साइड मतलब जो ये होता है ना फ्रिज का रबड़ जो होता है जहाँ से लॉक करते हैं, वो वाला तो इतना गंदा हो गया था मेरा, ऊपर से देखने में तो लग ही नहीं रहा था कि गंदा है, लेकिन जब मैंने उसे हल्का सा खोल के देखा तो मतलब इतना ज़्यादा गंदा है। मैं दिखाऊंगी अभी आप लोगों को। मैंने सोचा था कि नहीं मैं उसको छोड़ दूंगी क्योंकि गंदा नहीं है, लेकिन जब मैंने उसे खोला तो मुझे बहुत ज़्यादा ही गंदा नज़र आया। तो अभी मैं इसको भी निकाल दे रही हूँ और निकाल के इसको अच्छे से इसकी भी सफाई करूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैं दिखाती हूँ आप लोगों को कि कितना ज़्यादा गंदा हो रखा है। वैसे हम जब फ्रिज की सफाई करते हैं ना तो कभी-कभार ये चीज़ें जो है मिस हो जाती हैं, ध्यान नहीं दे पाते, लेकिन इसकी सफाई करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे ही ना फिर बीमारी होने का डर रहता है, कीड़े मकोड़े जो है ना फिर होने लगेंगे। तो फिर यहाँ पे देखिए मैंने उसे निकाल दिया है और उसकी सफाई मैं सबसे बाद में करूँगी, लेकिन सबसे पहले मैं अभी इसको साफ़ कर ले रही हूँ फ्रिज को। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि जो होता है ना डिश वॉश, तो जिसे हम धोते हैं बर्तन, तो वो ले लिया है, उसका झाग बना करके एक कॉटन का कपड़ा ले करके पूरे में अच्छे से लगा करके और हल्का सा रगड़ दिया है, तो पूरा जो मेरा फ्रिज है वो साफ़ हो गया है। अब एक और कॉटन का कपड़ा लेकर के अच्छे से देखिए यहाँ पर मैं सारे फ्रिज को पोंछ दूंगी ताकि जितना भी मैंने इसमें डिश वॉश वगैरह लगाया है सो निकल जाए।
और उसके बाद एक सूखा कपड़ा से देखिए मैंने पोंछ दिया है और पूरा फ्रिज मेरा एकदम चमक गया, बिल्कुल नए जैसा। देख के लग रहा है ना बिल्कुल शाइन कर रहा है। ये जो रेड रेड देख रहे हैं ना आप, ये नेल पेंट है, नए में ही मेरे मतलब मेरी बड़ी दीदी के बेटे ने गिरा दिया था, तो उसका दाग जो है नहीं निकला है। बाकी देखिए पूरा फ्रिज आपको एकदम चमचमाता हुआ मिलेगा नए के जैसा। और पता है अभी जब मैं ससुराल आई हूँ ना जिस दिन से, उस दिन से नेटवर्क का प्रॉब्लम इतना ज़्यादा यहाँ हो रहा है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। आप लोगों ने जो पिछला ब्लॉग देखा है ना, उसको अपलोड करने में मुझे दो दिन गए हैं और उसको अपलोड करने में डाटा मेरा पाँच जी बी गया है। आप लोग भरोसा नहीं करेंगे, मतलब विश्वास नहीं होगा। जहाँ पे एक जी बी डाटा लगता वहाँ पे पाँच जी बी डाटा लग गया है, लग गया मेरा। इतना ज़्यादा यहाँ पे वीडियो अपलोड करने में दिक्कत हो रहा है, नेटवर्क बिल्कुल भी नहीं रह रहा है, जिस वजह से आप लोगों को ब्लॉग जो है वो लेट मिल रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग एंजॉय करिए, ये मत सोचिएगा कि मतलब दीपावली के बाद मैं दीपावली का सफाई का ब्लॉग दे रही हूँ। तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा मेरा आ, मतलब मजबूरी समझिए और मेरे ब्लॉग को एंजॉय करिए। तो यहाँ पे देखिए अभी मैंने अंदर की सफाई कर दी है पूरी, ऊपर मैं ऐसे ही ना कॉलिन से पोंछ दूँगी तो एकदम नए के जैसा ना चमक जाएगा। फ्रिज की क्लीनिंग हो गई थी, उसके बाद मैंने गोदरेज और जो मेरा पलंग था उसको भी कॉलिन से मैंने साफ़ कर दिया था। पूरा रूम एकदम चकाचक हो गया मेरा। और उसके बाद मैं नहा ली थी और ये सारे डब्बे मैंने ऊपर ला के डाले थे, तो ये सारे डब्बे भी ना सूख गए हैं। अभी इन सबको ले जा कर के भी मैं जो जो चीज़ें इन सब में रखनी है सारा कुछ मैं कर लूँगी आज ही, ताकि कल के लिए मुझे कोई काम नहीं बचे। कल भर मैं रेस्ट करूँ और फिर दीपावली के दिन वापस से फिर वही रहता है ना, सुबह उठो, धो पोछो, ये करो, नहा धोआ, पूजा पाठ, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो इसीलिए मैं कोशिश कर रही हूँ कि ये सारा काम जो है आगे आज ही ख़त्म हो जाए, ताकि कल के लिए मुझे कोई काम ना मिले, मतलब बच्चे कल मैं अच्छे से आराम करूँ और परसों दिन का जो भी मतलब दीपावली के दिन का जो भी है सारा कुछ अच्छे से कर पाऊँ। सोचा तो बहुत कुछ है, देखती हूँ क्या होता है। और अभी मैं आप सभी लोगों के वीडियोस देख रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छे से आप सभी ने दीपावली मतलब मनाया। लेकिन मेरा दीपावली ऐसा नहीं होगा, गांव में हूँ। अभी क्या हो रहा है ना, सोच रही हूँ कि मतलब जब मैं ईटानगर में थी ना अगले साल, तो ऐसा लग रहा था कि अपने घर रहती तो बहुत ताम झाम करती, लेकिन अभी यहाँ आ गई हूँ, हस्बैंड नहीं है, अकेले हूँ यहाँ, तो फिर ना बहुत ही बुरा लग रहा है। हस्बैंड रहते तो उनके साथ जो भी चीज़ें करनी थी उनसे मैं बोलती, वो ले आते, लेकिन यहाँ हूँ गाँव में तो मैं कहीं जा नहीं सकती और कोई है नहीं जिससे मैं मंगवा सकूँ। अभी मैं बताऊँ, जो झालर होता है ना, जो लाइटें वगैरह होती है दीपावली में जो लगते हैं, सबके घर में लग गए, पर मेरे घर में ना अभी तक ऐसे ही पड़ा हुआ है, कोई क्योंकि कोई लगाने वाला है ही नहीं, सब रखा हुआ है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। फ़िलहाल आज के ब्लॉग के लिए बस इतना ही, बाय बाय।